अब NEET 2022 के लिए काउंटडाउन शुरू हो चुका है, बहुत ही कम दिन बचे हुए हैं और इस कम दिन में आप कंफ्यूज हैं कि मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। अब देखिए क्या होता है कि आपने पूरे साल मेहनत किया है, पूरे 12 महीने मेहनत किया है, ठीक है, पूरे 12 महीने मेहनत किया है। हो सकता है कि आपने 24 महीना मेहनत किया होगा या उससे ज़्यादा टाइम मेहनत किया होगा, बट लास्ट के लास्ट के 30 या 40 दिन अगर आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं तो पूरे साल का मेहनत जाके साकार हो जाएगा। बहुत सारे केसेस में ऐसा देखने को मिलता है कि स्टूडेंट बहुत अच्छे से पढ़ते हैं पूरे साल, है ना, उनका परफॉर्मेंस काफ़ी कमाल का रहता है, बट लास्ट के कुछ महीनों में बेहतर प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं। लास्ट के कुछ महीनों में उनको पता नहीं होता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, और इसी कसमकस में उनका एक साल और दो साल का मेहनत बेकार चला जाता है। इस वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा कि आपका पूरा का पूरा साल बर्बाद नहीं जाएगा, आप बहुत अच्छा करेंगे, ये मेरा दावा है। और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आप अच्छा कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है इसको समझिए जरा, क्या करना है। तो सबसे पहले आपको पता है कि आपको पढ़ना है, रीड करना है। जो भी आपने टू do list बनाया है, आज का दिन निर्धारित किया है और आज के दिन में आपने फिजिक्स का टारगेट बनाया है, केमिस्ट्री का टारगेट बनाया है, बायो का टारगेट बनाया है, बिना टारगेट कंप्लीट किए हुए आपको सोना नहीं है। तो आपको रीड करना है, बार बार रिवाइज करना है ताकि आप रिपीट कर सकें। अब देखिए, रीड रिवाइज रिपीट ये ऐसे टर्म है जो आपको एक साथ करना पड़ेगा। देखिए सारे लोग पढ़ते हैं, सारे लोग रिवाइज करते हैं, बट एग्जामिनेशन हॉल में वो याद नहीं आ पाता, रिकॉल नहीं हो पाता है। अब जब रिकॉल नहीं हो पाएगा तो आप गलत करेंगे तो आपके नेगेटिव मार्क्स हो जाएंगे और नेगेटिव मार्क्स हो जाएंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। तो पढ़ना, जैसे आप पढ़ते हैं वेल एंड गुड, ऐसे ही आप रीड करिए, बट रिकॉल करने के लिए रिकॉल करने के लिए और रिवाइज करने के लिए आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस करना पड़ेगा। और एमसीक्यू कैसे प्रैक्टिस करना पड़ेगा? अब इस ऑनलाइन के एरा में या ऑफलाइन के एरा में बहुत सारे बुक्स और बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस के साधन हैं। आपको कौन से क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है जिसके प्रैक्टिस से आपको परफेक्शन मिलेगा, ये बहुत बड़ा चैलेंज है। आप जज नहीं कर पाते हैं कि कौन सा क्वेश्चन मेरे लिए ऑथेंटिक है, कौन सा क्वेश्चन मेरे लिए ऑथेंटिक नहीं है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि इतने आसान आसान क्वेश्चन दिए जाते हैं, आप खुश हो जाते हैं, आपके मार्क्स 600 में आ जाते हैं, बट वो NEET के लेवल का नहीं होता है, वो सीबीएसई लेवल या किसी स्टेट लेवल का होगा। तो NEET के लेवल का क्वेश्चन को फाइंड आउट करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है, बट इसके लिए मैंने आसान बना दिया है आप सबके लिए। मैं रोजाना अनअकैडमी के ऊपर फ्री में, जी हाँ फ्री में, फ्री में मॉक टेस्ट कराता हूं और ये मॉक टेस्ट जो है एनसीईआरटी से एक्सट्रैक्टेड है, पूरा का पूरा एनसीईआरटी पे डिपेंड है और जो फ्रेम ऑफ क्वेश्चन होते हैं जो NEET में, वैसा ही ये मॉक टेस्ट है जो काफी कमाल का है और आप बहुत आसानी से इस क्लास में आ सकते हैं और इसके लिए कोई भी आपको चार्ज देना नहीं पड़ेगा। डेली आठ बजे मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे, ये एक एक दिन अल्टरनेट इसलिए किया गया है कि जो आज मंडे को आप करेंगे तो ट्यूसडे को एनालाइज करिए, वेडनेसडे को करेंगे तो थर्सडे को एनालाइज करिए और थर्सडे को करेंगे, फ्राइडे को करेंगे तो सैटरडे को एनालाइज करिए। एनालिसिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और इस ये फ्री है अनअकैडमी के ऊपर जो फर्स्ट जून से स्टार्ट है। सिंपली आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करिए, वहां इनवाइट कोड पूछेगा, Dr S K Singh लगा दीजिएगा और इस क्लास का हिस्सा बन जाइएगा। और ये सब चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइए, वहां पे मैं इसका लिंक डाल दूंगा, उस लिंक से ज्वाइन हो सकते हैं। तो आपको ऑथेंटिक क्वेश्चन यहाँ पे करने को मिलेंगे। इसके साथ साथ मैं पूरे पंद्रह साल का पीवाईक्यू एक्सप्लेन करने वाला हूं। ये भी आठ बजे होता है, थर्सडे, ट्यूसडे और सैटरडे को। अच्छा, एक चीज और आपने देखा होगा, उसमें मैंने कहा था रीड एंड रिवाइज, तभी आप रीड एंड रिवाइज तभी आप रिकॉल कर पाएंगे और उसे रिपीट कर पाएंगे एग्जाम के अंदर। तो रीड और रिवाइज को भी मैंने आसान बनाया है अनअकैडमी के ही ऊपर, अनअकैडमी के ही ऊपर वन शॉट में सुबह नौ बजे मैं कराता हूं। ये सारे फ्री हैं, तो आपको ये टेंशन फर्स्ट वाला नहीं लेना है जो मैंने यहां पे बताया है, रीड, रिवाइज और रिपीट। आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सिंपली आप सुबह नौ बजे मेरे क्लास में आ जाइए, आठ बजे क्लास में आ जाइए, ये वाला पोर्शन मैं कंप्लीट करा दूंगा। अब प्रैक्टिस टू परफेक्शन, इस फर्स्ट वाले पॉइंट को करता है, यही आपको लास्ट मोमेंट में करना है कि अगर आप आठ बजे शाम को क्लास आएंगे तो आप प्रैक्टिस करेंगे और प्रैक्टिस से परफेक्शन आएगा। अच्छा, दूसरा सबसे तीसरा इंपॉर्टेंट है की फेथ एंड स्टे फोकस। बहुत बार ऐसा देखा गया है कि जैसे जैसे एग्जाम नजदीक आता है हम डर जाते हैं, ठीक है, हमारा विश्वास टूटता नजर आता है कि अरे यार अब तो नहीं हो पाएगा, है ना, मेरे मॉक टेस्ट में कम नंबर आ रहे हैं, मेरा परफॉर्मेंस डाउन जा रहा है, मुझे क्वेश्चन याद नहीं आ रहे हैं, सिली मिस्टेक हो रहे हैं। तो ऐसे ऐसे जो गलतियां जो हैं आपके विश्वास को तोड़ देती हैं और आपका जो फोकस है NEET के तरफ वो फोकस हट जाता है। देखिए, गलतियों से ही आप सीखते हैं, अगर आप गलती नहीं करेंगे तो सीख नहीं पाएंगे। इसलिए अपने ऊपर विश्वास रखिए कि आप NEET को क्रैक करेंगे और इसी साल करेंगे, तो फोकस रहिए और अपने ऊपर विश्वास रखिए। एक दो गलती से ये डिटरमाइन नहीं हो जाएगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। अवॉइड एंजाइटी। अब देखिए, लास्ट टाइम मुझे भी डर लगा था, सबको डर लगता है, बट कहीं ना कहीं ये जो डर है आपके परफॉर्मेंस को डिक्रीज कर देता है, ये, ये मानना पड़ेगा आपको। तो देखिए डरने से तो सिलेक्शन होता नहीं है और डरने से कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। इसलिए एंजाइटी को दूर रखिए, ये अपने आप सेल्फ कंट्रोल है। इसको कैसे क्या करना है, एंजाइटी को आराम से जब भी आप बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाएं, आंख को बंद करिए और अपना ध्यान अपने सांसों पे लगाइए, है ना, कि सांस आप ले रहे हैं छोड़ रहे हैं, है ना। और हमेशा ये रिकॉल करिए कि यार मैं इंसान हूं, इंसान इस दुनिया में बहुत डोमिनेंट है, सब चीज किया है तो मैं भी कर सकता हूं। जिस इंसान ने हमें उड़ना सिखाया है उसके अंदर भी सारा चीज मौजूद है जो मेरे अंदर भी है, उसके अंदर जो चीज था वो मेरे अंदर भी है, तो वो ऐसा कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता हूं। और आप कर सकते हैं, बस बिलीव करना पड़ेगा, ठीक है। एंजाइटी को दूर करना पड़ेगा। अवॉइड, अवॉइड नेगेटिव कन्वर्सेशन। अब देखिए नेगेटिव कन्वर्सेशन का मतलब ये हुआ कि हम जब प्रिपरेशन करते हैं, जब उदास हो जाते हैं, हमारे नंबर नहीं बढ़ पाते हैं या अब ब्रेक लेते हैं, तो हम अपने दोस्तों से बात करते हैं, ये कॉमन है, राइट। दोस्तों से बात करेंगे, दोस्त हमेशा, क्योंकि दोस्त आपका वही तो होगा जो आपके लेवल का है, ठीक है, तो वो हमेशा आपको नेगेटिव भावना जागृत कर सकता है। अब हो सकता है कुछ दोस्त आपके पॉजिटिव हो सकते हैं, बट इसका चांसेस कम है, राइट। फैमिली या रिलेटिव्स या आसपास के लोग आप, आपको निगेटिव बनाने की कोशिश करेंगे, तो बेहतर है उनसे बातें ना करें। लास्ट मंथ है, 30-40 दिन बात नहीं करेंगे तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, राइट। तो इस नेगेटिव लोग से बचिए, बचिए और avoid over thinking about mistake. अब जैसे हमें हम, हमारी गलती अगर हो जाती है ना, तो हम बहुत ज़्यादा सोचने लगते हैं कि अरे यार अब नहीं हो पाएगा, नहीं मेरे से, मेरे बस की बात नहीं है। तो यार ऐसा नहीं होता। आप समझिए कि जब बल्ब का आविष्कार किया गया था तो कितने बार मिस्टेक हुआ तब जाके बल्ब जल पाया, समझ रहे हैं। तो बिना मिस्टेक का आप अच्छा कैसे सीख पाएंगे? मिस्टेक से ही तो इंसान सीखेगा, है ना। तो मिस्टेक को दोहराना नहीं है, उससे सीखना है। तो मिस्टेक को दोहराइए मत, उससे सीखिए कि मैंने क्या मिस्टेक किया, अब दोबारा नहीं करना है, और उसको लेके आपको ओवर थिंकिंग पे नहीं जाना है। अच्छा, क्या चीज को अवॉइड करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। ये जानना है कि क्या करना है, क्या अवॉइड करना है। तो पहला चीज कि अवॉइड एक्स्ट्रा रीडिंग। कोई भी एक्स्ट्रा किताब, एक्स्ट्रा बुक, एक्स्ट्रा नोट्स नहीं पढ़ेंगे। आपको पता है कि NCERT is Bhagavad Gita for the NEET, ठीक है। अगर NEET में सफलता प्राप्त करना है तो एनसीईआरटी पे विजय करना पड़ेगा आपको। एनसीईआरटी के हर लाइन को अच्छे तरीके से रीड करना पड़ेगा। हाँ, एनसीईआरटी से एक चीज याद आ रहा है कि मैं एनसीईआरटी एक हाईलाइट सीरीज लेके आ रहा हूँ, एनसीईआरटी हाईलाइट्स, और ये मैं पढ़ाऊंगा नहीं, ये मेरे टेलीग्राम के ऊपर अवेलेबल रहेगा। टेलीग्राम के ऊपर ये पीडीएफ डाल दूंगा। हर एक चैप्टर का हाईलाइट्स है कि कौन सा लाइन इंपॉर्टेंट है, कौन सा नहीं है। तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो उस हाईलाइट वाले पीडीएफ को ओपन करिएगा और अपने बुक में हाईलाइट कर लीजिएगा, या सिंपली ऐसे पढ़ भी सकते हैं। तो ये काफ़ी कमाल का है। तो एनसीईआरटी इज इंपॉर्टेंट है ना, NCERT is Bhagavad Gita for NEET, और आपको पढ़ना पड़ेगा। और एक्स्ट्रा चीज़ों को अवॉइड करिए। अवॉइड आफ्टरनून नैप। हम क्या करते हैं, सुबह जल्दी उठ जाते हैं, छः सात बजे उठ जाते हैं, पढ़ते हैं पढ़ते हैं बारह एक बजे दो बजे तक, फिर हम खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद आपको पता है कि सारा का सारा एटीपी हमारे डाइजेशन में यूज़ हो जाता है, हमें नींद आने लगती है, राइट। और हम सो जाते हैं, सोचते हैं कि यार एक आध एक आध घंटा सो जाएंगे तो हम बहुत फ्रेश फील करेंगे, है ना, ताकि हम इवनिंग और नाइट को भी अच्छा कर पाएँ। बिल्कुल सही सोच रहे हैं और ऐसा करना भी चाहिए। तब जब एग्जाम छः महीना बाद हो, तब जब एग्जाम एक साल बाद हो, बट जब एग्जाम एक महीना नज़दीक हो तो आपकी बॉडी क्लॉक को, बायोलॉजिकल क्लॉक को मेंटेन करना जरूरी है, क्योंकि आपका एग्जाम इस आफ्टरनून में ही होगा और आपकी बॉडी को एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है इस दोपहर के समय में। तो इसलिए दोपहर के समय में आपको एक्टिव रहने के लिए आपको सोना नहीं है, चाहे नींद आए चाहे कुछ आए, प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस करिए। और इस नींद पे मैंने एक वीडियो बनाई है, उसको जरूर देख लीजिएगा कि कैसे नींद को दूर भगाएं, राइट। तो इस वीडियो, उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। अवॉइड टॉकिंग। और देखिए, ज़्यादा हम बात करते हैं ना तो कहीं ना कहीं हमारी एनर्जी ड्रेन होती है। आप कम बात करेंगे ना तो आपकी एनर्जी कंजर्व रहेगी। आप किसी से ज़्यादा बात मत करिए। अब ऐसा नहीं कि बिल्कुल चुपचाप मुंह फुला के बैठ जाएं फूफा जी की तरह, ऐसा नहीं है ना। बात करिए बट लिमिटेड करिए, ज़्यादा नहीं करना है। तो अपने एनर्जी को कंजर्व रखिए ताकि आप उस एनर्जी का इस्तेमाल अपने पढ़ाई में कर पाएं, है ना। तो ज़्यादा दोस्त से बात नहीं करना है, ज़्यादा फैमिली मेम्बर से नहीं बात करना है, ज़्यादा पड़ोसी से बात नहीं करना है, है ना। ज़्यादा मत बात करिए, कम बात करेंगे तो आप फोकस रहेंगे, है ना। ज़्यादा बात करेंगे फोकस आपका लूज हो जाएगा। अवॉइड डिस्ट्रक्शन। देखिए, डिस्ट्रक्शन एक ऐसा शब्द है जो खुद हम क्रिएट करते हैं। अब जैसे फोन ऑन रहेगा तो ऑब्वियस है डिस्ट्रक्शन बढ़ेगा, तो फोन को बंद कर दीजिए, बंद हो गया, डिस्ट्रक्शन खत्म, ठीक है। अगर आप पढ़ रहे हैं, आपके फैमिली का मेंबर कोई बार बार आपके कमरे में आ रहा है तो गेट को लॉक कर दीजिए, है ना, मना कर दीजिए कि नहीं आना है। पढ़ते समय अगर पड़ोसी, दोस्त, रिलेटिव आ रहा है तो मना कर दीजिए। तीस चालीस दिन में कुछ नहीं होने वाला है, आपके पड़ोसी रूठ जाएंगे, रिलेटिव रूठ के चले जाएंगे, कुछ फर्क नहीं है सब। अभी एक न्यूज आई थी और उसमें आईएएस का रिजल्ट आया था, तो उस पर्सन का दोनों पैर एक्सीडेंट में टूट गया था और दोनों पैर को काटना पड़ा, ठीक है। तो उस इंसान को जो चाहने वाला था, है ना, चाहने वाला था, चाहने वाली थी, है ना, बहुत प्यार करती थी उससे, जैसे ही पैर टूटा तो उसने मना कर दिया कि यार मैं तुमसे शादी नहीं कर पाऊंगी, मैं अपाहिज से शादी नहीं करूंगी, और तुम तो अभी आईएएस के एस्पिरेंट हो, आईएएस बने भी नहीं हो, तो मैं नहीं कर पाऊंगी, है ना। रिलेटिव वगैरह सब लोग हताश हो गए, बट फैमिली आपको पता है कि फैमिली हर समय आपका साथ देती है, फैमिली वाले ने साथ दिया और उस आईएएस के एस्पिरेंट को आईएएस की तैयारी करने का मनोबल मिला। और आईएएस में अभी रिजल्ट आया है दो चार दिन पहले, और उस आईएएस जो है आईएएस में उसका रिजल्ट आ गया है, ठीक है, वो सेलेक्ट हो चुका है। वही प्रेमिका का मैसेज आता है, और ये न्यूज़ में आया था, मैंने पढ़ा था कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैंने छोड़ा नहीं था, है ना, बस छोड़ा इसलिए था कि ताकि तुम अच्छे से प्रिपेयर करो। देख रहे हो, शब्द बदल जाते हैं। सफलता मिलते ही जितनी भी नेगेटिव लोग हैं, आपसे रूठे हुए हैं, आपके दुश्मन हैं, वो दोस्त बन जाते हैं। सफलता में इतनी पावर है, समझ पा रहे हैं आप? तो इसलिए डिस्ट्रक्शन आप खुद क्रिएट करते हैं, है ना। सब चीज को बंद कर दीजिए, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप डॉक्टर बनेंगे, वही जो रूठा हुआ इंसान है वो आपको मनाने आएगा। और ये हुआ है, मेरे साथ भी हुआ है, आपके साथ भी होगा। अवॉइड पीयर प्रेशर। अब कई बार ऐसा होता है कि हम ग्रुप में पढ़ाई करते हैं, ग्रुप में पढ़ाई करते हैं तो सबका माइंडसेट अलग होता है, है ना, सबको समझने का नजरिया अलग होता है। कोई जल्दी समझ जाता है, कोई लेट समझता है, कोई ज्यादा दिन तक रिटेन रखता है, कोई कम दिन में ही भूल जाता है, कल ही भूल जाएगा। अब उस प्रेशर की वजह से आपको लगता है कि यार मैं डॉक्टर बनने लायक नहीं हूं, ठीक है, बट ऐसे प्रेशर का अवॉइड करिए। एक एवरेज स्टूडेंट ही डॉक्टर बन सकता है। डॉक्टर बनने के लिए इंटेलिजेंसी की जरूरत नहीं है। मैं बार बार बोलता हूं, just hard work is required with a good guidance, बेहतरीन गाइडेंस मैं आपको गाइड करने वाला हूं। तो मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। वीडियो कैसे लगी इसको आप मतलब कमेंट में बताइए, आपको क्या चीज मिस्टेक कर रहे हैं वो भी मुझे बताइए ताकि मैं जान पाऊं। और इस वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। और पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो इस चैनल को Subscribe करिए, रेड कलर का बटन है उसे दबाइए, बेल आइकन को दबाइए ताकि ऐसे बेहतरीन वीडियो आप मिस ना करें। Thank you so much.